साथियों नमस्कार, मैं हरिश्चंद्र बर्णवाल। लोकसभा चुनाव के पहले चरण का मतदान 19 अप्रैल को होने वाला है। गिन लीजिए कितने दिन बचे हैं, अब तो उंगलियों में गिन सकते हैं। पहले ही चरण में तमिलनाडु की सभी सीटों पर चुनाव होंगे, जो सबसे महत्वपूर्ण पहले चरण का चुनाव है जो 19 अप्रैल को होगा। और इसीलिए दोस्तों सभी की नजर तमिलनाडु पर है। उनतालीस सीटें हैं, क्योंकि सभी राजनीतिक पंडितों को लग रहा है कि राज्य में जबरदस्त उलटफेर होने वाला है। और ये उलटफेर कौन करेगा? इसको करने का करिश्मा प्रधानमंत्री Modi और के अन्नामलाई कर रहे हैं। जी हां, कैसे कर रहे हैं, कैसे इसका लोकसभा चुनाव पर असर पड़ेगा, ये सब मैं बताऊंगा। के अन्नामलाई ने एक आरटीआई के जरिए तमिलनाडु की राजनीति में भूचाल ला दिया है, और वो भी चुनाव के कुछ दिन पहले। दरअसल जिस कच्चाथीवू द्वीप का तमिलनाडु के लोगों से गहरा नाता रहा है, जो भारत के अंतर्गत आता था, अन्नामलाई के आरटीआई से खुलासा हुआ कि उसे Congress ने श्रीलंका को सौंप दिया। आज उसी Congress के साथ डीएमके गठबंधन में है। जी हां, जाहिर है दोस्तों, प्रधानमंत्री Modi ने जमकर निशाना साधा। इस आरटीआई ने तमिलनाडु की राजनीति के समीकरण को बदल दिया है, एक बड़े उलटफेर की आहट दे रहा है।
इस उलटफेर को समझने के लिए आपको एक वीडियो दिखाता हूं। सबसे पहले इस वीडियो को बड़े ध्यान से देखिए। कौन है, कहां है, आप सोचिए ना। जानते कौन है ये? एम के स्टालिन की पत्नी उषा स्टालिन, और ये सलेम के मंदिर में पूजा कर रही हैं। सोचिए, उषा स्टालिन और बेटा उदयनिधि स्टालिन। अब उषा स्टालिन दोस्तों उसी सनातन संस्कृति के मंदिर में पहुंची हुई हैं जिस सनातन संस्कृति को जड़ से खत्म दे, कर देने की बात इनके ही पुत्र उदयनिधि स्टालिन करते रहते हैं। और आपको तो इससे जुड़ी भी कई खबर दिखा चुका हूं। उदयनिधि स्टालिन रेडिकेशन ऑफ सनातन धर्म खुलकर कहा, इसके लिए तो सुप्रीम कोर्ट से भी फटकार लगी इनको, लेकिन ये तो बार-बार कहते रहे। अब आप सोचिए कि ये जो तस्वीर है, ये परिस्थितियां हैं जहां इनकी मां पहुंची हुई हैं, और वो भी चुनाव के दौरान।
ये लोगों को आश्चर्यचकित कर रहा है। लेकिन इसी में दोस्तों तमिलनाडु में बदला हुआ वो राजनीतिक समीकरण है जिसे प्रधानमंत्री मोदी ने खड़ा किया है, और राज्य में होने वाले ओपिनियन पोल्स भी यही बताते हैं। इस बार प्रधानमंत्री मोदी ने तमिलनाडु में चुनाव को त्रिकोणीय बना दिया है। अब तक तो आप जानते हैं कि राज्य में दो क्षेत्रीय दल ए आई ए डी एम के और डी एम के के साथ मिलकर पार्टियां दो गठबंधन बनाती रहती थी और चुनाव लड़ती रहती थी। लेकिन इस बार दोस्तों ए आई ए डी एम के और डी एम के के अलावा जो इनका गठबंधन है, भाजपा ने एक तीसरा एनडीए का गठबंधन खड़ा कर दिया है। यह बहुत बड़ा बदलाव है दोस्तों। इससे साफ है कि ए आई ए डी एम के और डी एम के गठबंधनों के वो मतदाता जो दोनों से ही खुश नहीं हैं, वो प्रधानमंत्री मोदी और भाजपा की ओर शिफ्ट होंगे, जिसका पूरा फायदा भाजपा को मिलना तय है। उन मतदाताओं का विश्वास पाने के लिए भाजपा ने भी बड़ा, बड़ी जोर आजमाइश की है। ऐसा नहीं कि हल्के से लड़ रही है भाजपा। भाजपा ने अपने बड़े-बड़े चेहरों को मैदान में उतारा है। दूसरी पार्टियों में तो जो बड़े नेता होते हैं वो तो डर रहे हैं, हम नहीं लड़ेंगे, वो कुछ नहीं करना चाहते हैं। लेकिन यहां देखिए, कोयम्बटूर से प्रदेश अध्यक्ष के अन्नामलाई को उतारा गया है और आपको पता है कि इनकी राज्य में सिंघम अन्ना की एक फायर ब्रांड छवि है। तमिलनाडु के सबसे लोकप्रिय नेता है और भाजपा के निशाने पर दोस्तों इस बार कोयम्बटूर की सीट के अलावा कन्याकुमारी, थूथुकुडी, शिवगंगा, तिरुवन्नामलाई, तिरुपुर, तेनकाशी और दक्षिण चेन्नई है, यानी कई सीटें। अब मैं आपको कुछ बताता हूं। कन्याकुमारी से पोन राधाकृष्णन को उम्मीदवार बनाया गया है और यहां से भाजपा की जीत की संभावना बहुत अधिक है। क्यों कह रहा हूं? क्योंकि यह भाजपा का क्षेत्र माना जाता है। पोन राधाकृष्णन यहां तीसरी बार चुनाव लड़ रहे हैं दोस्तों, और 2014 के चुनाव में तो वो यहां जीत भी चुके हैं। ऐसा नहीं है कि कोई तिकड़ा माने अंदाजे में तुक्का मार रही है BJP, यहां से ये जीत चुके हैं। कन्याकुमारी के बाद भाजपा थूथुकुडी से नैनार नागेंद्रन को मैदान में उतारा है और शिवगंगा से डॉक्टर देवनाथम यादव, तिरुवन्नामलाई से ए अश्वत्थामन, इन सभी को टिकट दिया है। और ये जो मैं आपको सीटों का नाम बता रहा हूं ना, इसमें भाजपा का जो पिछला रिकॉर्ड है वो बहुत ही अच्छा रहा है। इसके अलावा एक और सीट की चर्चा करता हूं, आपको वो भी समझ में आ जाएगा कि कितना महत्वपूर्ण है। भाजपा ने दक्षिण चेन्नई से पूर्व राज्यपाल, बड़ा चर्चित नाम है, तमिलसाई सुंदरराजन को मैदान में उतारा है।
अब ये समझिए कि इससे भाजपा के प्रति राज्य की जनता में एक जबरदस्त उत्साह और विश्वास पैदा हो गया है। अब कुछ और नाम देखिए दोस्तों, के अन्नामलाई और तमिलसाई सुंदरराजन की तरह ही नीलगिरी से चुनाव लड़ने वाले एल मुरुगन ने भी माहौल को यहां बिल्कुल बदल दिया। मैं कुछ भारी भरकम नाम जरूर बता रहा हूं दोस्तों जो यहां के उम्मीदवार हैं, लेकिन ये जानना जरूरी है। यहां पर एल मुरुगन के सामने मौजूदा सांसद जो हैं वो ए राजा और ए आई ए डी एम के के डी लोकेश तमिल सेल्वन है। डी लोकेश वैसे तो इस क्षेत्र के लिए एकदम नया चेहरा है, लेकिन मैं आपको बताऊं कि ये चुनाव क्षेत्र भी किसी भी पार्टी का गढ़ नहीं रहा है और इसीलिए यहां पर भी बड़ा उलटफेर होने वाला है। वैसे मैं सर्वे देख रहा था दोस्तों, तो सर्वे तो यही बता रहे हैं कि भाजपा को 4 से 6 सीटें मिलने वाली है और इसमें भाजपा को 18% मत मिलने की संभावना है। लेकिन याद रखिए, त्रिकोणीय मुकाबले की वजह से इन सीटों में भारी फेरबदल हो सकता है, जो कि किसी भी सर्वे में नहीं दिख रहा है, और यही तमिलनाडु की राजनीति है। तो कुल मिलाकर साथियों, तमिलनाडु की राजनीति 60 के दशक से सनातन धर्म के विरोध के इर्द गिर्द घूमती रही है, लेकिन इस बार प्रधानमंत्री मोदी ने राज्य में रज, जो राज्य की राजनीति है उसकी धुरी को ही बदल दिया है। आज तमिलनाडु में राजनीति की धुरी सनातन धर्म और प्रधानमंत्री मोदी हैं, याद रखिए। और इसीलिए स्टालिन भी इतने परेशान हैं, सिर्फ मोदी का नाम लेते हैं। क्यों? क्योंकि आज राज्य की जनता के सामने एक अच्छा विकल्प है जो विकास के साथ-साथ तमिल अस्मिता को वैश्विक पहचान दिलाने का भरोसा देता है, जिसके लिए तमिलनाडु पिछले कई दशकों से राह देख रहा है। तो ऐसे में सवाल यह है कि क्या इस बार के चुनाव में तमिलनाडु की वो प्रतीक्षा खत्म होगी जिसका सभी को इंतजार है? देखते रहिए। मैंने तो तमिलनाडु की राजनीति को डिकोड करने की कोशिश की है दोस्तों। बहुत बहुत धन्यवाद। आपसे निवेदन है साथियों कि आप मेरे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। नमस्कार।